हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं अरे नताश्या कैसी है और इतनी रात को तो कहां से आ रही है वो मेरे फ्रेंड के भर पे गई थी उसकी बर्टी पार्टी थी ना दाट से ओके क्या हुआ सब ठीक है तेर तबेद तो ठीक है ना हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ, I'm just a little tired Okay, चद तू परजा अच्छी से सो, मेरी कैब भी आगए मैं तेरसे कल तो पैर को मिलती हूँ, चीक है? Good night! Good night! प्रेशा थाँ थीक है प्रेशा तूहSे प्रेशा यह रखेशा कौन है? कौन है वा? कौन है? कौन है? कौन है? नताशा मेम अंडे वाला? नताशा मेम साब? रोज तो मेडम टाइम पर दर्वाजा खोलती है पर आज क्या हुआ? नताशा मेडम? लगता है मेम साब ना सो रही होगी बात में आता हूं बात में आता हूं नताशा मेम साब? यह तो दोनों दर्वाजा खुला है नताशा मेम साब? मेम साब आप घर पे है नताशा मेम साब कूछ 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 हुँ हूँ हुँ ह ere ह् कूछ झाल झाल अरे राकेश जल्दी आगा गार तब यत पाने तो मसते ना नहीं यार वो क्या है ना की थोड़ी तबेद खराब लग लग ठी इसलेगर जल्दी जा रहा था यहाँ आ बारिश में भी गया गया नहीं यार वो क्या है कि मैंनर अरे क्या नहीं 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 सर से लेकर पान तक फूरा पसीले सहना रहा है तुछ तेदी हालत जे कैसा लग कि बुदुद देख लिया गया नहीं नहीं यह वो क्या है नो थोड़ी तबेद खराब है इसलिए सोच रहो कि घर जाकर नो थोड़ा आराम कर लो अचा तुछ तुछ बात बात करता है सुरी Annette ॹए डूक अंटि हे रूबर तुमंचे कह अव्य हाग है शुक जाने थेए है है तूसमा हालत नहीं आय। अगरोड को नो thernध आ तूसर की किर्शे चीरिव। कि तू? कि एक निए इस जबताना तू दिम्ला के चपकर में तो नहीं है ना? सब्सक्राइब तू क्या पाकलो जैसी बात करी है? मेरी ना तूही तबेत कराव है, मैं सोच रहा था कि घर जाकर थोड़ा आपकलू मुझे जाने दिए ने-ए-ए-ख, उस तो घड़ड है उसे बावी नहीं करता है क्या हो तूझ बता क्या आरे कुछ नहीं हो आरे पकड़ी कुछ नहीं आनल मुझे अरे छोड मेरा पैर दिखाना कुछ नहीं हो आए तूझे अरे छोटी सी चोट लग रही है मैं सुथ्रों घरजा कर थोड़ा राम करूँ, हड़जे मुझे घरजाने थे, हड़जे. युद्धे जो बोड़ें? कौन हो तुम? मैं कौन हूँ, तुम्हारे लिए ये जानना जरूरी नहीं, लेकिन तुम कौन हो ये मैं जानता हूँ. थोड़ी हवा खाओ, येलो, पानी प्योओ. ह, हेलो? हलो, राकेश? तो उस जगह से चितनी जल्दी हो सके, बाहर निकल जाओ. जो कुछ तुमने देखा है न, उसके बारे में किसी को बताना नहीं. राश को देखा है न? मैंने कुछ नहीं किया. उस आपमी की लाश ने पहले से भापे पड़ी थी. मैं तो गलती से भापे पहुँच गया था. मैंने कुछ नहीं किया, प्लीज मुझे माफ करतो, प्लीज. कौन भरुसा करेगा तुम्हारी बात पर हाँ? तुम्हारी उंग्लियों की निशाने वहाँ पर? तुम वहाँ पर थे, इस बात का सुबूत तुमने वहाँ पर खुद छोड़ा है. और उस घर से सामान भी चोरी हुआ है. जब CID तुम तक पहुचेगी न, तो सारा सामान तुम्हारे पास से परामत होगा. इस बात का भरोसा दिलाता हूँ मैं तुमको. यह, मैंने कुछ नहीं कि. यह, मुझे मुझे माफ करता हूँ. मैं एक गरीब लड़का. अंड़ पाव बेचकर मैनत से पैसे कमाता हूँ. आप क्यों पचारे मुझे इस पुसीबत में? क्या भी गाड़ा है मैंने आपको? मेरी आपसे क्या दुश्मनी है. प्लीज मुझे माफ करता हूँ. तुम तो दोस्त हो मेरे. कौन बना तुम दुश्मन हो? देखो, अगर तुम इस मुसीबत से बचना चाते हो, तो मेरे लिए काम करना होगा. काम? तुम के निशाने बस, शायद हार्ट साइस का. फिझान भालावा ज्एरलों भालावा ईया ज्एभ मेरे. कि मेरे को अालावा पून अब सर मैंनी किया था वैसे आप सर मेरा नाम आन्या है मैं फोर्स फ्लोड पे रहती हूँ इस घर की ओनर नदाशा वो मेनी बहुत अच्छी दोस्त है मैं मैं आई थी तो यह सब देखो अब कौनी आदमी आप जनती है इसे कुई जनता है इसे ने सू इन्हें कभी नहीं देखा आप लोग ने कभी देखा इसे आप जानते हैं जा घर में और कौन कौन रहता है सर, नताशा और उसके हस्बेंड समीर, बस यह ही दोनों रहते हैं अच्छे, एक बात बताईए, आप लोगों ने समीर और नताशा को आखरे वार कब देखा था, किसे ने देखा था सर, समीर अक्षर काम के सिल्सिले से शेहर से बहार ही रहता है और, सर, मैं नताशा से कल रात को ही मिली थी, तकरीबन, दो बचे, बहुत परिशान लग रही थी, सर रात के दो बचे, चाँ सर, ये बिल्डिंग अभी कुछ दिन पहले ही बनी है, इसमें जादातर फ्लाट्स खाली है, फिर फ्लोर पे इस फ्लाट को छोड़कर, पाकिस्तार फ्लाट्स खाली है, सर मैं इस बिल्डिंग में सीसीटी में कैमरा जेके थे, क्या वो काम करते हैं नहीं, अभी नहीं सर, कुछ वाइरिंग का काम चालो है, शर, वैसे आप फ्लोर पे रहते हैं न, बिल्कुल इस फ्लाट के नुची, हाँ सर, तो में कुछ तो सुना होगा, हाँ, यहां पर यह कूण हुआ है, सर वो कल रात पर यह तबी ठीक नहीं थी, तो मैं जल्दी सो इसरे सर, अगर कोई शोचराब भी हुआ होगा तो मैंने नहीं सुना, सर, बस, बड़ी अजीब बात है इस लाश में, इसके सामने की तरफ इतना खून बाहा है, लेकिन पीट की तरफ खून है नहीं, इसे गोली से तुम्हारा नहीं गया, तो कमाल की बात ही है कि ना किसी जाकू या खंजर से मारने का कोई निशान, बंद फ्लैट में एक अंजान आदमी की लाश, फ्लैट का मालिक ट्रिप पे बाहर, फ्लैट की मालकिन, कल रात इस फ्लैट में थी, पर आज लाया भे, नताशा, अब टोटा कहा है, वो पर, प्लैट कर दोटा कर दो है, वो पर. आणन्द जी गुड़ मॉर्निंग अनन्द जी गुड़ मॉर्निंग अभे कदे तु ये पैकेट मुझे चुप जाप नहीं दे सकता था माफ कर दो साब गल्ती हो गे आगे से ऐसा कुछ नहीं होगा साब अप्रान आन्या क्या हो गया एक सिंग अंटी क्या हो रहा है ये सब यहां पर और आप लोग कौन है आप कौन है? मैं कौन हूं मतलब क्या? मेरा घर है सरी है? समीर नाम है मेरा? समीर जी तुमारे घर के अंदर एक खून वा है क्या? खून? या खून कर रहा थे तुम? मैं बैंगलोर गया हुआ था सर मेरी कोई बिजनस की मीटिंग थी मैं अभी अभी एरपोर्ट से आ रहा हूँ सर टिकेट दिखाई? जी सर क्या मैं पूछ सकता हूँ कि मेरी वाइफ नताशा का है? सर वो ठीक तो है ना सर वही तो हम भी जाना चाहते हैं नताशा का है आपके गर में एक आदमी की लाश मिलती है जिसका खोन हुआ है और नताशा जी गाया भै आपके इन अताशा से बात कब होई थी? नहीं सर मेरी बात नहीं पाई थी उसने कल रात को मुझे फोन किया था लेकिन सर बहुत लेट होगी थी तो मैं सो गया था सर सुबह उठा तो उसके दो मिस कॉल मुझे मिले थे जब वापस मैंने उसका फोन ट्राइ किया तो उसका फोन स्विच ओफ आ रहा था सर याद में इसे जानते हैं नहीं सर कौन है यह मैं पहली बारी की शकल देख रहा हूँ और सर यह मेरे घर में गुसा कैसे वही तो याद भी तुमारे घर में गुसा कैसे गर के अंदर सब कुछ तो ठीक ठाक था इसका तो एक ही मतलब है कि यह आदमी जबर्दस सीघर के अंदर नहीं घुसा या तो इसे किसी ने घर के अंदर ले लिया या पिर इसके पास तुमारे घर की चाबी थी तो फिर बताइए सुनिर जी कि तुम्हारे इस बंद घर में एक अंजान आदमी का फून हुआ है कैसे सर, सर बिल गया, इधर आई, एक्स्कूज में, सर, यह आदमी के राद में डूटी थी, सर, और यह जब जिन्दा थे, तब इस आदमी ने देखा था, कहा देखा था सर, कल मैंने रात को इनको गेट के बाहर नौबजे खड़े हुए देखा था गेट के बाहर? वह सकता है वो किसी कह इंतिजार कर रहा हूँ? मताशा कर रहा हूँ इस आद्यों को यह आपर देखा है कल यह यही पर असपास घूम रहा है हाँ हाँ साब, कल रात यह यही था, दरू दरू चक्र मा रहा था और फिर थोड़ी देर बाद आया, हमसे बात करने लगा अच्छा आपकी दुखाले बुरे देरे जिने लोग आते जाते रहत रहे हैं, आपने तो उसे अच्छे बचान दिए? आप सही कह रहे हैं साहब, इसको याद रखने का एक कारण था क्या करन है भाई? साहब यही, कि वो बहुत कुछ पूछ रहा था फागतू बातें, इधर उधर की बातें, टाइम पास कर रहा था यह पूरे एरिया की जानकारी ले रहा था साहब वो अच्छा, कैसे, कैसे जानकारी यही कि देव दर्शन बिल्डिंग के बारे पूछ रहा था हमने कहा राएम पास कर रहा जाना होगा, हमने उसको पता बता दिया देव दर्शन? यह तो वही बिल्डिंग है जहां पर यह नताश्य रहती है बिल्डिंग का पता पूछ रहा था इसका मतलब वह पहली भारी सेरियम आया होगा तुमने देखा था वो कैसे आया था, यहां पर? हाँ साह, टैक्सी से आया, इधर उधर देखा, फिर हमरा पास चला आया मतलब वह नहीं चाहता था कि किसी को बता चले कि वह उस बिल्डिंग मा जाने वाला तैक्सी का नंबर देखा आपने? नंबर अंबर तु साह, वह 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 वाली टैक्सी होती है वह वह ही जिसको पॉन करके बुलाते है और जट से आ जाती है माई टैक्सी हाँ मतलब सर्व हो गाप सर्विस यार ये माई टैक्सी बाले तो सारा रिकार्ड होगरा रखते है दूर्वी, पता करो कल्दा नौ बजे यहां पे उनकी कौन सी टैक्सी आई थी सर्म पता नहीं कैसे कैसे लोग मिल रहे है मेरी तो मुसिबत बढ़ती ही जा रही है पता नहीं यह आतमी कैसा होगा साभ यह पैकेट आपको शुप अर्वाई गाल टा कौन बेहर देरे को यापे? मेरा पता किसने देरे को? साभ वो वो एक आदमी है साभ उसी ने मुझे आपका पता बताया साभ उसी ने मुझे आपको देने को काई साभ ला वो पैकेट बिखा इस पैकेट तो ने खोला है? नहीं साभ, मैंने इसे नी खोला है साभ यह लड़के चूट पत बोलना हुआ उससा चूबलवाना मुझे आता है साभ यह क्या कर रहे हो साभ मुझे मत भारो साभ मैं आपको बताता हूँ साभ इसको नो मैंने सिर्फ थोड़ा सा खोलाते साभ और मैंने कुछ नी किया तब मैंने मैंसे बोरा तब इसमें से कुछ पैसे तुने चुरा है साभ साभ मैंने मैंने कुछ ठैसे नी चुरह है साभ साभ मैंने इसको सुरफ खोल खोल ता साभ उसके इलावा मैंने कुछ倔 किया साभ मुझे जाने दो साभ माह टैक्ज सी ओलों कि यहीं केटिस्टिया है कि फिलेवल सब्सक्राइब क्या है कि दो दिन से एक आदमी गायब है कमरे में इसे और आप लोग खोलकर भी नहीं देखते हैं सर कैसे देखते हो हमीशा अपने रून के बाहर दो नौद डॉस्टप का बॉर्ड लवाके रखते थे और किसी भी स्टाफ को अंदल जाना अलाऊब नहीं था आई यह दो अंकाच अंकाच यहाँ वो समागे इस गठाओ उठाओश करंट लग वहा है पुर्वी, नेक, अगे बच्चो. समयलके, उट्टो. समयलके, बच्चो. समयलके, बच्चो. समयलके, बच्चो. सब्साथ, थाइचो. समय बच्चो. समयलके, बच्चो. समयलके, बच्चो. झाल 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 सब लोग ठीक है? हाँ सरा सर तर इस लैंड से चल रहे थी गुलिया प्रकाश ने तो इस कम्रे को बैटल ग्राउंड बना के रखा है और ऐसा बंदोपस करके रखा है ना ताकि इस कम्रे में कोई अंदर आई ना सके पर अगर भूल से भी कोई घुज जाए तो जिन्दा बाहर नहीं जा सके इसलिए तो होडिल का स्टाफ कोई अंदर आ नहीं रहा था बार लगा के रखा था मैं डू नोट डिस्टरब इसलिए अंदर नहीं जाएगी लेकिन काफी देर के लिए भी हो सकते तो इतना चौकना तो वही होगा जिसके खुद की जान खत्रे में हो आदया और इतना चौकना रहने के बावजूद भी प्रकाष मारा गया ना किसी ने तो प्रकाष को मारा तुम या क्या करें तुम तुम भी इनके साथ चामिल हो नहीं मेडम मुझे इसके बारे में कुछ मालूम नहीं है मैंना के गर गया था मुझे नहीं आवाप एक लाश मिली थी मैंने डरके यह वासे भाग गया था निम्चाव ब्योकुम लडगी, तुमने मुच्पे गोली चलाए को एक प्रूड़ जिए तूम प्रूड़ जटी चाहने, जपराव प्रूड़ प्रूम प्रूब जब में करें लिए कौन कौन इस आप्रीशन में शामिल है? मुझे नहीं मालूँ मैं भी तुम्हारी तरह इस जांग में बहुरा हूँ मुझे नहीं मालूँ इसका लीटर कॉन है कमान है पूरी चीर भाड कर ली, पुस्ट भाटम कर लिया लेकिन कुछ समझ में नहीं है शरीर के अंदर काफी कुछ जल गया है, गोली तो हो नहीं सकती है पिर पिरे मरा कैसे है सर्? हम? सर इसक शरीर के अंदर से जो टुकडे मिले हैं वो जिलेटन जैसे हैं जैसे कैप्सूल्स के होते हैं कैप्सूल्स? हम अच्छा और और क्या? पिर इसकी ये प्लाद रिपोर्ट आ गई है तू क्या केती है? आप ही देख लीजा क्यो? टेंशन है? बहुत बड़ी बहुत बड़ी टेंशन, इसा क्या है? अमोनियम नाइट्रेट? इसकी बोड़ी में? इसकी बोड़ी में अमोनियम नाइट्रेट? इसकी बोड़ी में? इसकी बोड़ी में अमोनियम नाइट्रेट? इसकी बोड़ी में अमोनियम नाइट्रेट? इसकी बोड़ी में अमोनियम नाइट्रेट? आइकार सारूं के गाफोन बस बुल इस आजमी की मौत के गुत्ती सुलज गई है मैने पता लगा लिया है के आखिरी आदमी मरा कैसे इदेख डायलाग वजी बंकर और साफ साफ बता दे क्या पता चला है बस कैपसूल की वज़े से उसके मौत हुई कैपसूल की वज़े से मतलब ऐसा कैपसूल के अंदर मुझे कियो? अपनमोन्यम नाइटियट है इसमें अम liberation ऌणमोन्यम नाइटियट? ते इसी से मरा है वो। परकाश आप होल अमोनियम नाइटियट से भरीला कैप्सूल यह आदमी खाता है तो इसके शरीत के अंदर जाकरके एक जगेंट रुख जाती है कैपसूल का उपर का जिलेटिन उस अमोनियम नाइटरेट को बाहर नहीं आने देता है तब तक जब तक कि वो परत गल नहीं जाती धीरे धीरे वक्त गुजरता है और वक्त के गुजरने के साथ साथ उपर की जिलेटिन की परत गलने लगती है और अंदर का आमोनियम नाइटरिट बाहर आता है बाहर आकर के इसके शरीर के और केमिकल्स के साथ रियक्शन करता है और उस रियक्शन की वज़े से एक जबरदस विस्वोट होता है उसकी वज़े से इस आदमी की मौत हो जाती चलती ही क्या सामती, थैक्स गवरे में इतना बंदो वस्था है एक चीटी तक खुष्ण एह सकती फिर भी इस खूनी में प्रकाश की दवाईयां कैसे बद्ली, क्यक्चन कैसे बद्ली सौर अदेया इय देखिए एचे पाउडर किरा है इस जब संबल के रहे से संबल के आए संबल के दया है लगता किसने डिल किया किसने लेक्र बोर्सा दिवार कुल दियासा बगलवला कमरें से अच्छा तो यह है वो रास्था जासे खुनी ने प्रकाश के दवाई की कैपसुल बदल लादी है तो यहां से बदली गई है प्रकाश की दवाई सर्थ यह फोटो में लिए उस रूम के डौर में यह तो नताशा है पर यह प्रकाश इसे की तो लाश मेली थी नताशा के हर में ते चक्कर क्या है जरू नताशा और प्रकाश कोई ना कोई संबन जरू है दोनों का सर्थ यह आदमी आ रह रहा था अवन के नाम से यह है अवन कुमार मेरा घर है सर्य है समीर नाम है मेरा नाम चाहे कितने भी बदलो चेरा तो भी रहता है ना इस समीजी के दर्शन करते हैं सर्य सर्यर्ड वी के जाया कतै कि जर्शार विया विलल में विललल में बला उसर्यू खर विलल सर बार-बार अपनी गड़ी देख रहा है और रेस्टराउन के दरवाजे को देख रहा है सर लगता है किसी का इंतजार कर रहा है बंगज नजर रखना उस पर है यह सर ओवर एंड आउट कोई भी नोटों को देख कर नहीं कह सकता यह नकली नोट है बस इन यह बाजार में फैलाने की दे रहे है बस अब को नहीं है पता नहीं यह राकेश यहां क्या कर रहा है इसको यह जगह किस ने दिखाई तुने कि मेरा दिमाग खरावे गया मैं इसे यह का पता क्यों बताऊंगा इसे तो यह भी नहीं पता कि मैं इस रैकेट के लिए काम करता हूं और इसके साथ यह दूसरा आप में कौन है तु जानता इसे पतानी कोहन है शायद इसका कोई दोस्त हो एक काम कर दोनों को अंदर आले दे ए मंग्या जाए दरबाजा खुल जाकर इंदर आप इंदर आप आओ राकेश आओ मैंने तुझे एक काम दिया तु और वो काम तुने बहुत अच्छ से किया लेकिन अब वो काम खत्म हो गया है इससे दुझा इसके लिए मुझे तेरी कोई जरूद नहीं मुखन तू तू भी लोगों के साथ चामिल था तुझे क्या लगा कि तू गलती से इंसम में फस्ता चला जा रहा था मैंने ही तुझे चुना था राकेश तुझे यह नहीं आना चाहिए था अभी देखना तेरे साथ साथ मुफ्त में तेरा दोस्त भी मारा जाएगा हाँ इतनी भी क्या जल्दी है नताशा तुम? नताशा तुम? इतनी देर लगा दी तुम्हें सब ठीक तो है नताशा दो भी व्लाफनों सर् क्या लेंगे याँ? अले लेव कफी ओके अच्छा तो ये है आखरी बार पोछ रही हूँ तुम लोगों का बॉस कौन है बता दो मुझे परना तुम सबी का भी वई हाल करूगी जब तुमारे साथी विक्रम का किया था न-n-n-n-n-Natasha मेरा यकीन करो मैं कसम खाता हूँ ये रेकड्ड कौन चला रहा है मुझे बिलकूल ही पता अगर तुम लोगों को कुछ पता नहीं तो तुम लोग मेरे किसी काम के नहीं न-नाताशा न-नाताशा पुचो कौन है कौन है मैं समीर नताशा का हुजबंड उसने मुझे बुलाय था समीर जो देखो नताशा यह क्या हो रहा है यह सब हमारे हाथ में बंदू यह क्या हो किया रहा है नताशा मैं समझा दिया तो चुलाश हमारे गर पर मिली दिया वो मेरे पापा की थी क्या आज तब तुमने इतने सालों में इनके बारे में कुछ बताया नहीं कोई जिकर नहीं किया पच्पन में मैं घर से भाग गई थी इतने सालों में घरवालों से मेरा कोई कॉई कॉन्टाक नहीं था मेरे पापा एक आमी ओफिस है थी पताहिए हूं उन्हें कैसे पता चलिया कि मैं एक मुसीबत में तसीन हुआ है और हूं मुझे बचाने चलिया आकर अपनी जान कवादी। कॉन सी मुसीबत नथा नथा? कॉन सी मुसीबत? सुमीर मैं नखली नोटों के दल्दन में फज गई हैं। नखली नोट? हाँ, और इन लोगोंने मेरे पापा की जान ले लिए, बोलो को न है तुम्हारा बोइफ़नो, मैं हे, इल्लामत, इल्लामत तुम लोग आन्या, अन्या यह सब तुमने किया है, क्यों पैसो के लिए, बीबी बीबी यह तुम दुनों के बीच क्या चल रहा है साधा मत सोचो नताश्या वो क्या है ना, तुम्हारा पती मेरे प्यार में पड़ गया था, तुम्हे धोका दे रहा था समीर, पर अब यह मेरे किसी काम का नहीं वैसे काईद से देखा जाए अब तुम सब को मनना पड़ेगा मेरा चहरा जो देख लिया तुम लोग में वैसे आए अब झाल वैसे परे भी टुम्हें वाँ यह वाँ व यह झाल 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 कोई पैसो के लिए तो कोई अपनी मजबूरी के लिए नहीं तो डर से मेरा मेरे नकली पैसो का कारवार तो करी लेता था नद अश्या के पापा को उसकी सच्चा ही बता चल गई थी वो वो सब की सामने मेरा सच लाना चाहते थे इसलिए उन्हें मार दिया सूरिय होटल के प्राकाश जी के बगलवार रूम हमने बुग किया पावन के नाम पर मौकर पिलते हैं उनकी दवाई की बॉटर चेंज कर दी अमोनियम नाइट्रेड के साथ समीर और पवन तो तुम बैंगलोड नहीं कहते हैं और तो सूरिया में थे हैं पैसों के लिए हो या मजबूरी में गलत काम तो गलत काम ही होता है तुम सब नकली नोटो के कारूबार में जो शामिल थे उसके लिए सजा मिलेगी और अन्या तुम्हें तुम्हें तो शायद भासी होगे कि यूज़ में तुम्हें तुम्हें पत्सके लिए होगे होगे हैं